नमस्कार दोस्तों, आज का पूरा video Kotak Mahindra bank dream different credit card का होगा। इस वीडियो में जानेंगे कैसे हम Kotak bank dream different credit card को घर बैठे ले सकते हैं। Kotak dream different credit card का Features, बेनिफिट क्या क्या होगा, Eligibility कैसा होगा, Charges किस प्रकार का लिया जाएगा और उन सभी पे लगाए गए Terms and Conditions को भी समझेंगे। फिर इन सभी के अलावा कई लोगों का कॉमन सवाल है, क्या हम Kotak dream different credit card को एफडी और विदाउट एफडी दोनों तरीकों से ले सकते हैं? अगर विदाउट एफडी लेते हैं तब तो ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन अगर एफडी के बेसिस पर लेना हो तो कितने की एफडी करानी होगी, उस एफडी में पड़े अमाउंट को हम कब तक निकाल सकते हैं, एफडी credit card का लिमिट बढ़ता है या नहीं बढ़ता है, ऐसे कई सारे सवालों के साथ Kotak dream different credit card का पूरा डिटेल जानेंगे इसी एक वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, कोटक बैंक के अंदर सबसे ज्यादा पॉपुलर होने वाला dream different credit card है। इसके बाद ही कोई कोटक लीग या kotak 811 कार्ड आता है। अब dream different credit card के पॉपुलैरिटी होने का कारण तो इसका Features ही बता सकता है कि आखिर क्यों ये credit card इतना ज्यादा पॉपुलर है, क्यों ये credit card सबसे ज्यादा डिमांड पे रहता है। तो आइए सबसे पहले हम इसके Features को समझते हैं, जिसके Features में सबसे पहले बैंक कहता है कि भैया हम इस credit card को ना कस्टमर्स के बीच लाइफ टाइम फ्री दे देंगे। ठीक है, लाइफ टाइम फ्री ये credit card मिल जाएगा, जिसमें ना तो आपको ज्वाइनिंग फी देना होगा और ना ही कभी एनुअल फी आपसे चार्ज किया जाएगा। इसके बाद दूसरे फीचर में समझते हैं welcome benefit को। दूसरे फीचर जो कोटक बैंक देता है वो welcome benefit का होगा, जिसमें कि अगर कस्टमर इस credit card को एक्टिवेट कर लेता है और एक्टिवेट करके 45 दिनों के अंदर अंदर एक्टिवेट करके 45 दिनों के अंदर अंदर जब 5000 रुपए स्पेंड कर देता है कोई भी कार्ड होल्डर इस credit card से, तो उन्हें 500 का बोनस Reward Point मिलेगा, जो कि welcome benefit में काउंट किया जाएगा। अच्छा, अब समझते हैं जी रिवॉर्ड सिस्टम को, जिसमें कोटक बैंक कहता है कि भैया हम हर कस्टमर्स को हर 100 रुपए ऑनलाइन स्पेंड करने पर 2 पॉइंट देंगे और हर 100 रुपए ऑफलाइन या बाकी कहीं भी स्पेंड करने पर 1 पॉइंट कस्टमर्स को मेरे तरफ से दिया जाएगा। ठीक है, इसके बाद एटीएम कैश विड्रॉवल बिल्कुल फ्री होने वाला है। कहने का मतलब कि अपने dream different credit card के लिमिट का 90% तक का एटीएम कैश विड्रॉवल बिल्कुल फ्री कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री एटीएम कैश विड्रॉवल होने वाला है। जैसे कि मेरा लिमिट मान लिया जाए है 50,000, Kotak dream different credit card का लिमिट है 50,000, ठीक है, तो फिर मैं उसका 45,000 तक का रुपीज मैं कैश विड्रॉवल कर सकता हूं। वो कैश विड्रॉवल बिल्कुल फ्री होने वाला है, फ्री ऑफ कॉस्ट होने वाला है। लेकिन इस पे दो कंडीशन लागू होता है। पहला कंडीशन कि हर 10,000 रुपए पे 300 रुपए चार्ज किया जाएगा, यानी 10,000 ट्रांजेक्शन करेंगे तो 300 रुपए काट लिया जाएगा। अगर 20,000 ट्रांजेक्शन करेंगे तो फिर 600 रुपए काट लिया जाएगा। इस तरह से हर 10,000 रुपए ट्रांजेक्शन करने पे, विड्रॉवल करने पे 300 रुपए, 300 रुपए करके काट लिया जाएगा। और दूसरा कंडीशन यह है कि 48 डेज तक कैश विड्रॉवल फ्री है।
यानी कि आज अगर आप कैश विड्रॉवल करते हैं और आपके ड्यू डेट तक का अप टू 48 डेज तक का ड्यू डेट तक का कैश विड्रॉवल फ्री है, लेकिन 48 डेज के बाद भी अगर पैसे आप रिटर्न नहीं करते हैं Kotak dream different credit card में, तो इतना ज्यादा Charges इंपोज किया जाएगा कि आप सोच नहीं सकते। अच्छा, इसके बाद एक साल के अंदर अंदर महज सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपये स्पेंड कर देते हैं इस credit card से। कहने का मतलब कि पूरे एक फाइनेंशियल ईयर में अगर पचहत्तर हजार रुपया स्पेंड कर दिया जाए अपने इस credit card से, तो कार्ड होल्डर को मिलेगा सात सौ पचास रुपए का कैशबैक। इसके बाद अच्छा, ये सारा Features था जो मैंने आपको बताया, ये तो सारा कोटक के ऑफिशियल साइट पे अवेलेबल है, आप खुद पढ़ सकते हैं। लेकिन इन सबसे हट के मैं एक और फीचर बताऊं आपको, फिर डायरेक्टली मुद्दे पे आ जाएंगे। एक और फीचर है कि Kotak Credit Card का आप देखेंगे कि कभी-कभी अमेज़न, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, ये सब सारे शॉपिंग ऐप पे ना इसका ऑफर भी चलते रहता है। जैसे कि अगर Kotak Credit Card से फ्लिपकार्ट पे शॉपिंग करते हैं तो मैं भी ऐसा लिखने वहां देखने को लिखा मिले कि फाइव परसेंट कैशबैक आपको मिल जाएगा, फाइव परसेंट कैशबैक कस्टमर्स को मिल जाएगा। वहां से कोई भी प्रोडक्ट आप परचेज करते हैं, जैसे कि अमेज़न पे या फ्लिपकार्ट पे या मिंत्रा पे, कोई भी शॉपिंग ऐप पे, तो फाइव परसेंट का कैशबैक आपको मिल जाएगा। तो इस तरह का ऑफर भी Kotak Credit Card में चलते रहता है। फिर इसके बाद फ्यूल सरचार्ज वेवर और रेलवे सरचार्ज वेवर का लाभ भी उठा सकते हैं अपने ड्रीम डिफरेंट कार्ड से। जैसे कि अगर कस्टमर इंडिया के किसी भी फ्यूल स्टेशन पे फाइव हंड्रेड से लेकर थ्री थाउजेंड तक का स्पेंड करता है अपने ड्रीम डिफरेंट कार्ड से, तो फिर उन्हें वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगर आईआरसीटीसी से अगर रेलवे टिकट आप बुक करते हैं तो फिर वन पॉइंट एट परसेंट का वेव ऑफ हो जाएगा, fuel sir, railway surcharge waive off होगा। और अगर इंडियन रेलवे टिकट काउंटर से अगर बुक करते हैं आप टिकट अपने ड्रीम डिफरेंट कार्ड से, तो फिर टू पॉइंट फाइव परसेंट का सरचार्ज वेव ऑफ कर दिया जाएगा। लेकिन इन सभी पे कंडीशन है कि अगर फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ करवा रहे हैं तो एक साल के अंदर अंदर यानी पूरे एक साल में थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज तक सरचार्ज वेव ऑफ करा सकते हैं और रेलवे सरचार्ज एक साल के अंदर अंदर पांच सौ रुपये ही वेव ऑफ कर दिया जाएगा। अच्छा, ये जो सारा Features था वो तो मैंने आपको बता दिया। अब हम लोग उन सारे सवालों पर बात कर लेते हैं जो आप लोगों के मन में चल रहा है। जैसे कि कोटक का ड्रीम डिफरेंट credit card एक एफडी बेस्ड credit card है, इसे हम एफडी के अगेंस्ट ही ले सकते हैं। एफडी से कहने का तात्पर्य हुआ फिक्स्ड डिपॉजिट credit card, जिसे हम लोग फिक्स्ड डिपॉजिट के अगेंस्ट ही ले सकते हैं। यहाँ कम से कम पचपन सौ रुपए का एफडी कराना होगा, तब जाकर आपको नब्बे परसेंट लिमिट मिलेगा, यानी कि पचपन सौ का एफडी कराओगे तब जाकर आपको फाइव थाउजेंड की लिमिट वाला एक ड्रीम डिफरेंट credit card मिलेगा और ज्यादा से ज्यादा सोलह लाख का लिमिट यहां सेट करा सकते हैं। अब जैसे कि मान लिया जाए आपको एफडी में जमा किए गए पैसों को आपको आप निकाल लेना है, तो आप उसे निकाल सकते हो, ठीक है। एक सवाल है कि हम एफडी में जमा किए गए पैसों को कब तक निकाल सकते हैं, तो ठीक है आप निकाल सकते हो, छह महीने के बाद आप कभी भी उसे निकाल सकते हो। जब से आपने एफडी कराया छह महीने के बीतने के बाद आप कभी भी पैसे निकाल सकते हो। लेकिन मेरी सलाह मानो तो आप एफडी का पड़ा पैसा आप एफडी में पड़े रहने दो, जहां की सात से आठ परसेंट का रिटर्न तो मिलता ही रहेगा। इतने में फिर एक सवाल है कि एफडी के अगेंस्ट लिया हुआ credit card का लिमिट बढ़ता है या नहीं बढ़ता है। तो समझिए, एफडी के अगेंस्ट लिया हुआ credit card का लिमिट ऐसे नहीं बढ़ता, ना तो ज्यादा स्पेंड करने पे बढ़ता है, ना ही रूल एंड रेगुलेशन फॉलो करने पे बढ़ता है।
कोई भी उपाय आप लगा लो, ऐसे नहीं बढ़ेगा जब तक आप एफडी के ऊपर एफडी नहीं कराओगे। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आपने पचपन सौ का एफडी करा रखा है तो आप अगर आप लिमिट बढ़ाना चाहते हो dream different credit card का, तो आपको एफडी अमाउंट भी बढ़ाना होगा, तब जाकर आपका dream different credit card का लिमिट बढ़ जाएगा। फिर इतने में कुछ लोग पूछते हैं कि क्या फायदा ऐसे credit card का जब हमें अपने पैसे जमा करके उसे खर्च करना पड़े। तो भैया जी इसके बहुत सारे फायदे हैं। अब मैं आपको इसके फायदे बताता हूं। पहला, जो भी चालाक व्यक्ति हैं वो कभी भी अपना पैसा सेविंग अकाउंट में या घर में पड़े नहीं रहने देते हैं। वो ऐसे जगह इन्वेस्ट करते हैं, यानी जरूरत से ज्यादा पैसे को वो ऐसे जगह इन्वेस्ट करते हैं जहां कुछ ना कुछ रिटर्न मिल सके। तो हम लोग क्या करेंगे कि एफडी करा लेंगे, वहां भी सात से आठ परसेंट का इनफैक्ट रिटर्न तो मिलता ही रहेगा। हम लोगों ने भी एक तरह से इन्वेस्ट तो किया ही किया है, और साथ में एक credit card ऐसा मिल गया जिससे हर महीने खर्च करके कुछ Reward Points और कैशबैक भी हम लोग पा सकते हैं, तो वहां भी कुछ बचत हो गया। दूसरा फायदा कि कस्टमर का क्रेडिट हिस्ट्री बहुत ही तेजी से ग्रो करता है, जिसका परिणाम स्वरूप अच्छे से अच्छे credit card और ज्यादा से ज्यादा लोन अमाउंट के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। तीसरा फीचर यह है कि डॉक्यूमेंट्स आपसे नहीं लिया जाएगा, ना ही डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी, और ज्यादातर ये credit card life time free मिल जाता है, यानी एफडी के अगेंस्ट कोई भी credit card लेंगे तो ज्यादातर आपको लाइफ टाइम फ्री ही मिलेगा। तो ये सब सारा Features है, ये सब सारा पूरा डिटेल है इस credit card का, जो हमें तो बेहतर लगा। अब आप लोगों को कैसा लगा एफडी के अगेंस्ट credit card, वो हमें कमेंट में बताना ना भूलें। आइए अब हम लोग जानते हैं इस credit card के फी एंड Charges को। तो भैया सबसे पहले कि ये credit card life time free है, ना तो आपको ज्वाइनिंग फी देना है और ना ही एनुअल फी आपसे कभी चार्ज किया जाएगा। इसके बाद अगर आप स्पेंड करके ईएमआई में कन्वर्ट कराना चाहते हैं, अपने स्पेंड को, अपने परचेज को आप ईएमआई में कन्वर्ट कराना चाहते हैं, तो 3.5% मंथली के हिसाब से चार्ज किया जाएगा। इसके बाद कुछ और कई सारे Charges हैं जिसे आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, जैसे कि कैश एडवांस तीन सौ रुपये, लेट पेमेंट फी ढाई सौ रुपये, फॉरेन करेंसी 3.5%, चेक रिटर्न 500 रुपए और भी इसी तरह के कई सारे Charges हैं जिसे आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। आइए अब हम लोग कोटक बैंक के dream different credit card यानी एफडी बेस्ड credit card और अनसिक्योर्ड यानी नॉर्मल credit card apply करना चाहते हैं, तो दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बस दो से तीन स्टेप में Kotak credit card apply हो जाएगा। अप्लाई करने के लिए आपको इस पेज पे आना है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ अगर न्यू कस्टमर है तो न्यू को क्लिक करके प्रोसीड को क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में पूछा जा रहा है कि Kotak Credit Card का किस तरह से बेनिफिट आप लेना चाहते हैं, Kotak Credit Card का किस तरह का बेनिफिट आपको चाहिए। तो यहाँ सारे बॉक्सेस को टिक करके उसके बाद मंथली इनकम को फिल करके प्रोसीड को क्लिक करना है। फिर आप लोग कोटक बैंक के जिस जिस credit card के लिए एलिजिबल होंगे वो सामने शो करेगा और उन सभी credit card का डिटेल भी नीचे दिया रहेगा। अगर आप पढ़ना चाहें तो आप उसे पढ़ सकते हैं, पर यहां से प्रोसेस आगे बढ़ाने के लिए कार्ड को सेलेक्ट करके प्रोसीड को क्लिक करना है। फिर सभी लोगों का फॉर्म फिलिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा। यहाँ अपना first name, middle name, last name, pin code, city name, mobile number और ईमेल आईडी एंटर करके दोनों बॉक्सेस को टिक करते हुए प्रोसीड को क्लिक करना है। फिर नंबर पे गया हुआ ओटीपी एंटर करके सबमिट को क्लिक करना है। फिर अगले पेज में कुछ और बेसिक डिटेल और एम्प्लॉयमेंट डिटेल एंटर करने के बाद प्रोसीड को क्लिक करना है। उसके बाद मदर्स फादर्स नेम एंटर करके मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करके सारा एड्रेस फिल कर लेना है और नेक्स्ट को क्लिक कर देना है। इसके बाद एक से दो स्टेप में डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड हो जाएगा। फिर credit card का फॉर्म भी अप्लाई हो जाएगा। फॉर्म अप्लाई होने के बाद एक हफ्तों के अंदर अंदर पूरा प्रोसेस कंप्लीट करवा लिया जाएगा और credit card आपको मिल जाएगा। तो ये पूरा डिटेल था दोस्तों कोटक बैंक के dream different credit card का। हमें उम्मीद है कि आपने Kotak Mahindra bank dream different credit card का पूरा डिटेल जाना होगा, अच्छे से समझा होगा। अब आपको ये डिसाइड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा कि dream different credit card लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अगर कोई प्रॉब्लम हो, कोई सवाल हो इस वीडियो से रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड, तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो उपयोगी लगे तो इसे लाइक भी जरूर करें।